Hello everyone, welcome to bandanaacademy। तो आज हम चर्चा करेंगे कि ctet exam देते समय आपको तुक्का किस तरीके से लगाना है। तुक्का का अर्थ है ट्रिक, यानी आपको क्या ट्रिक अपनानी है जब आपसे प्रश्न छूट रहे हों, जब आपसे प्रश्न नहीं आ रहे हों और आपका कोई भी प्रश्न छूटे नहीं, आप सभी प्रश्नों करके आए, तो इसके लिए आपको क्या ट्रिक अपनानी है और सभी प्रश्न आपके सही भी हों। ठीक है, अगर आप ये ट्रिक अपनाओगे तो आपके सभी प्रश्न सही होंगे और 120 प्लस 130 प्लस आपके आसानी से आएंगे। तो वीडियो को बीच में बिल्कुल भी मत छोड़ना, लास्ट तक अवश्य देखना। तो चलो शुरुआत करते हैं।
Hello everyone, welcome to bandanaacademy। तो जैसा कि हम चर्चा कर रहे हैं कि सीटेट का एग्ज़ाम देते समय आपको तुक्का किस तरीके से लगाना है, यानी ट्रिक क्या अपनानी है, किस तरीके से आपको अपना पेपर पूरा सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम यही चर्चा करेंगे। वीडियो को लास्ट तक आप अवश्य देखें। तो देखो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपका 150 प्रश्न पत्र, ठीक है, यानी आपके 150 प्रश्न पूछे जाएंगे और इन 150 प्रश्नों में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। ठीक है, तो कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आप इसे पूरा हल करने की कोशिश करें, यानी आपको कोई भी प्रश्न छोड़ना नहीं है। ठीक है, कोई भी प्रश्न आपको छोड़ना नहीं है, आपको पूरे प्रश्न सॉल्व अवश्य करने हैं। ठीक है, अगर लास्ट में आपके प्रश्न छूटते हैं तब आपको क्या ट्रिक अपनानी है, तो इस पर लास्ट में चर्चा करेंगे। तो कोई भी प्रश्न आपको छोड़ना नहीं है। ठीक है, कोई भी प्रश्न छोड़ के नहीं आना है क्योंकि निगेटिव मार्किंग नहीं है। आप पूरे पूरे यानी 150 प्रश्न सॉल्व करके आपको अवश्य आने हैं। ठीक है, दूसरी बात है कि आपको घबराना नहीं है। बहुत से बच्चे जैसे ही प्रश्न पत्र हाथ में आता है तो घबरा जाते हैं। ठीक है, आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, बिल्कुल शांति के साथ और पूर्ण अंदर से प्रसन्नता के साथ पेपर को सॉल्व करना है। देखो, हमें क्या होता है कि प्रश्न पत्र जब सामने आता है तो ऐसा लगता है कि ये हमें, इसमें से हमें कुछ भी नहीं आ रहा है, लेकिन आप धैर्य के साथ प्रश्न पत्र को पूरा पढ़ें और वही चीज़ें होती हैं जो हमने पहले से पढ़ी होती हैं। ठीक है, और प्रश्न, जो प्रश्न आपको नहीं आता है उसको दो बार पढ़ें। ठीक है, आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। और आपको अपनी जो भी ओ एम आर शीट है, ठीक है, तो ओ एम आर शीट भरना हमने आपको सिखा ही दिया है, तो ओ एम आर को आप पूर्ण धैर्य के साथ भरें। ठीक है, पूर्ण धैर्य के साथ आपको ये भरनी है और पूर्ण धैर्य के साथ भरने के साथ साथ इसमें जल्दबाजी आप बिल्कुल भी न करें। ठीक है, ओ एम आर भरते समय जल्दबाजी बिल्कुल भी न करें। अगर आपसे कोई भी चीज़ इसमें नहीं आ रही है तो आप अपने कक्ष निरीक्षक से अवश्य पूछें। ठीक है, ओ एम आर में आपको कोई भी गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है, धैर्य के साथ इसको भरना है। तो ओ एम आर भरते समय ये अपनी डिटेल पूरी एक एक करके अच्छे से भरनी है। ओ एम आर किस तरीके से भरनी है और इस पर वीडियो भी मिल चुकी है।
तो ओ एम आर भरते समय आपको बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है, धैर्य के साथ भरना है, घबराना भी बिल्कुल नहीं है। फिर इसके बाद आपको प्रश्न पत्र पढ़ना है, ठीक है। ये भी कुछ ज़रूरी पॉइंट है जो मैं आपको बता रही हूँ। आप बोलोगे कि ट्रिक तो बता ही नहीं, बता ही नहीं रही है मैम, तो ट्रिक भी यही है, ये भी ट्रिक ही होती है। और लास्ट में मैं आपको ट्रिक भी अवश्य बताऊंगी, आप लास्ट तक बने तो रहिए, ठीक है। तो फिर इसके बाद आपको क्या करना है कि इसके बाद अपना आप पेपर चाहे तो एक बार पूरा पढ़ लें, ठीक है। आप चाहें तो इसे एक बार पूरा पढ़ सकते हो अपने पेपर को, अन्यथा आप अपने सब्जेक्ट के अनुसार, जैसे आपने सबसे पहले Cdp लिया है तो Cdp में जो भी प्रश्न आपसे आए, ठीक है, जैसे आपके इसमें आपके 30 प्रश्न होते हैं और 30 में से आपको इसमें से 10 प्रश्न आ रहे हैं, 12 है, ठीक है, 13 है, जितने भी आपने सॉल्व किए हैं, तो जितने आपने सॉल्व किए हैं सिर्फ प्रश्न पत्र पर आपको उन्हीं पर सही का टिक लगाना है। और जो प्रश्न आपके थोड़े से भी डाउट वाले हैं तो उन प्रश्न पत्र पर आपको गोला कर देना है, ठीक है। तो जो भी आपने सही किए हैं उनको सबसे पहले ओ एम आर में आप भर लीजिएगा, ठीक है। तो ये भी एक ट्रिक ही होती है कि उसको सबसे पहले आप उसको ओ एम आर में भर लीजिएगा, क्योंकि फिर क्या होता है कि अगर हम पूरा पेपर सॉल्व करते हैं तो और फिर उसके बाद ओ एम आर भरते हैं तो वहाँ चीज़ें छूट भी जाती हैं हड़बड़ाहट में, ठीक है। क्योंकि ctet में प्रश्न आपके बहुत बड़े पूछे जाते हैं, कारण अभिकथन वाले भी प्रश्न अब पूछना शुरू हो गए हैं, ठीक है। तो उनको आप सबसे पहले गोले में अवश्य भरें। तो इस तरीके से ही दूसरा आपने अपना मैथ लिया है, ठीक है, तो उसके भी उतने प्रश्नों को भरें। तो इस तरीके से आप अपने सारे प्रश्न पत्रों को सॉल्व करें और ओ एम आर में भरें। फिर आपके जो भी डाउट वाले प्रश्न हैं, ठीक है, जैसे जो भी डाउट वाले प्रश्न हैं तो उन प्रश्नों को लीजिएगा और आपको तुरंत पता चल जाएगा क्योंकि आपने उन पर गोला कर दिया है। अब डाउट वाले प्रश्नों को आपको क्या करना है, तो डाउट वाले प्रश्नों को सॉल्व करते समय देखो आपके पास चार ऑप्शन होते हैं और चार ऑप्शन में आपके दो तो तुरंत ही कट जाते हैं। जैसे कि आपका प्रश्न है कोई कि बच्चे को मतलब किस भाषा में आप उसको अधिगम करा सकते हो, ठीक है, तो भा, बात भाषा की हो रही है तो वहाँ ऑप्शन में आपको कहीं ना कहीं मातृभाषा मिला होगा, ठीक है, तो आपको मातृभाषा के साथ ही जाना है। जब भी आप प्रश्न को सॉल्व करें, जो भी डाउट वाले प्रश्न हैं आपके, तो वहाँ आप, ठीक है, टैग वर्ड्स का यूज अवश्य करें, ठीक है। जो भी आपके टैग वर्ड्स हैं उनका प्रयोग आप, आप अवश्य करें। अगर आपसे निगेटिव पूछा है तो निगेटिव के साथ जाएं, अगर आपसे पॉजिटिव पूछा गया है तो पॉजिटिव के साथ जाएं। और जो प्रश्न आप से आ रहे हैं उनमें भी एक बार अवश्य देख लें कि इनमें कौन से टैग वर्ड्स पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप अवश्य करें। तो टैग वर्ड्स एक बार आप अवश्य देखें और टैग वर्ड्स के अनुसार ही अपने प्रश्नों को सॉल्व करें।
अब ये तो बात आपकी टैग वर्ड्स की हो गई। और देखो दो प्रश्न तो आपके तुरंत ही कट जाते हैं, ठीक है। जैसे आपका प्रश्न है कि भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल कौन-कौन से हैं, तो अभिव्यक्तात्मक कौशल में आपका सुनना पढ़ना आता है, आपको सुनना बोलना दिया होगा, बोलना लिखना और पढ़ना लिखना, ये भाषा की बात हो रही है। तो वहाँ आपके दो तो तुरंत ही कट जाएंगे, क्योंकि अभिव्यक्तात्मक अभिव्यक्ति हम किस किस से करते हैं, तो अभिव्यक्ति में हमारी बोल करके करेंगे या फिर लिख करके करेंगे, तो आपको ऑप्शन चार मिलेंगे, ठीक है। तो जैसे आपसे पूछ लिया गया, मैं आपको लिख करके ही बता देती हूँ। अभिव्यक्तात्मक कौशलों की बात आपसे पूछ ली जाए, ठीक है, ये आपका प्रश्न हो जाएगा, मैं थोड़ा छोटा ही लिख दे रही हूँ। तो ऑप्शन में आपका होगा, जैसे आपका ए होगा, ठीक है, पढ़ना और लिखना, ठीक है, बी होगा आपका सुनना और फिर बोलना, और सी होगा आपका बोलना और लिखना। देखो वीडियो हो सकता है थोड़ा बड़ी हो जाए, लेकिन आप धैर्य के साथ अवश्य वीडियो देखें, ठीक है। डी जैसे आपका होगा सुनना, ठीक है, और पढ़ना। अब देखो आपको ये तो लेकिन अवश्य पता होना चाहिए कि अभिव्यक्तात्मक कौशल क्या है। तो अभिव्यक्तात्मक कौशल यानी अभिव्यक्ति है, तो अभिव्यक्ति या तो हम बोल करके करते हैं अपने मन की बात, ठीक है, बोल करके अभिव्यक्ति करते हैं, या फिर हम लिख करके करते हैं। तो अब देखो इसमें हमें कैसे, तो अब देखो इसमें हमारा लिखना ही अभिव्यक्तात्मक कौशल है, लेकिन पढ़ना नहीं है, तो ये हमारा कट गया, ठीक है। और सुनना नहीं है, बोलना है हमारा, लेकिन सुनना नहीं है, ये भी हमारा कट गया, ठीक है। दो तो हमारे तुरंत कट जाते हैं। इसी तरीके से इसमें भी हमारा लिखना तो है और बोलना भी है, इसमें हमारा सुनना और पढ़ना, ठीक है, इनमें एक भी नहीं है दोनों में से, ये भी हमारा कट गया। बचा हमारे क्या पास क्या, बोलना और लिखना, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने प्रश्नों को अवश्य सॉल्व किया करें, ठीक है। तो ये भी आपकी एक ट्रिक है। अब बात करते हैं कि जब आपसे आपने प्रश्नों को, ठीक है, आप प्रश्नों को सॉल्व एक से बीस प्रश्नों को सॉल्व कर लिया है, या फिर आपने एक सौ तीस प्रश्नों को सॉल्व कर लिया है, ठीक है, एक सौ बीस प्रश्नों को सॉल्व कर लिया है, एक सौ तीस प्रश्नों को सॉल्व कर लिया। अब क्या करें, इसके बाद आपको देखना है सबसे बड़ा वाला, ठीक है, जो सबसे बड़ा वाला ऑप्शन होता है आपके पास, तो सीटेट में ज़्यादातर यही सही होता है, तो आपको सबसे बड़े वाले के साथ जाना है, ठीक है। पॉजिटिव पूछा है तो आपको पॉजिटिव के साथ जाना है, निगेटिव पूछा है तो आपको निगेटिव के साथ जाना है, ठीक है। पॉजिटिव पूछा है तो पॉजिटिव के साथ जाना है, निगेटिव पूछा है तो फिर आपको निगेटिव के साथ जाना है। अगर आपसे बच्चे की भाषा में बात आ जाए तो करके सीखना, ठीक है, तो करके सीखने के साथ जाना है। और देखो टैग वर्ड्स तो आपको आप आने चाहिए, अवसर आपको ज़्यादा देने हैं, ये सारी चीज़ें हम आपको बहुत बार बता चुके हैं। अब लास्ट में जब आपसे बिल्कुल भी कुछ भी ना आए तब आपको क्या करना है, तो अब है बात ट्रिक की, ठीक है। अब बात ट्रिक की हो रही है, तो अब बात देखो ट्रिक में क्या करना है, तो ट्रिक में आपको अपनाना है तो ट्रिक हम अब थोड़ा सा और बाद में बताएंगे आपको अपने साथ क्या क्या ले जाना है। तो ठीक है, अपना एडमिट कार्ड अवश्य ले जाएं, ठीक है, एडमिट कार्ड रखना बिल्कुल ना भूलें। आप चाहें तो एक पानी की बोतल भी अवश्य ले जाएं अपने साथ, ठीक है, एक पानी की बोतल अवश्य ले जाएं। अगर आप कहीं दूर आपका सेंटर है, एक दिन पहले आपको निकलना है, तो थोड़ी बहुत खाने पीने की वस्तुएं भी आप अपने साथ अवश्य ले जाएं, ठीक है। और अगर आप वहाँ जाके रूम लेते हो या फिर कहीं बाहर ऐसे ही, तो अपने साथ लेटने के लिए एक चटाई वटाई, बैठने के लिए भी, ठीक है, तो आप चटाई अवश्य ले जाएं। देखो बरसात का मौसम है तो आप अपने पास छात अपने साथ छाता भी रख सकते हो, या फिर जो भी पानी से बचने की, बारिश से बचने की आपके पास सुविधा हो, वो सारी चीज़ें आप अपने साथ अवश्य ले जाएं, ठीक है। और आपको अपने साथ पेन अवश्य ले जाने हैं और बॉल पॉइंट पेन लेने हैं आपको ये, ठीक है। बॉल पॉइंट पेन अवश्य अपने साथ लेके जाएं और ये आपको काले और नीले ही लेने हैं और ये थोड़ा मोटे वाले, ठीक है, मोट मोटे लेने हैं, मोटी निब वाले पेन लेने हैं। आप वहाँ मांगोगे तो ये अवश्य आपको मिल जाने हैं। और जो भी आपका आरडी प्रूफ, ठीक है, जो भी आपका आरडी प्रूफ आपसे मांगा गया हो आईडी प्रूफ, तो उसको ले जाएं, ठीक है। आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करें और वहाँ उसमें सारी डिटेल अवश्य देखें। और इसके साथ साथ आप आ, क्या करें कि प्रीवियस ईयर्स का एक प्रश्न पत्र अभी देखें और उस पर जो दिशा निर्देश दिए गए हुए हैं, ठीक है, 2024 जो जनवरी वाला प्रश्न पत्र था उसे देखें और उस पर जो दिशा निर्देश दिए गए होते हैं आप उनको पढ़ करके अवश्य जाएं, क्योंकि फिर वहाँ आपको अपने प्रश्न पत्र में दिशा निर्देशों को पढ़ने में बहुत टाइम लग जाता है। और ctet में एक एक मिनट आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रखती, मतलब मायने रखती है, क्योंकि मात्र डेढ़ सौ ही प्रश्न होते हैं और डेढ़ सौ मिनट का ही आपको टाइम मिलता है, ठीक है। कोई भी प्रश्न आपको छोड़ करके नहीं आना है। और पैसेज की ट्रिक मैंने आपको बता ही दी है कि पैसेज आपको किस तरीके से सॉल्व करने हैं, चाहे आपका संस्कृत का हो, हिंदी का हो, अंग्रेजी का हो, उर्दू का हो। सबसे पहले आप जब भी पैसेज पढ़ें तो पैसेज पढ़ते समय आपको जो भी महत्वपूर्ण लाइन लगती है, ठीक है, आपको लगता है कि यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, प्रश्न बन सकता है, उस पर आप अंडरलाइन करिएगा, प्रश्न पढ़िएगा और जो भी आपने अंडरलाइन करी है तो वहाँ से प्रश्न यानी उत्तर आपको बहुत जल्द मिल जाता है। तो ये ट्रिक आप अपना सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप प्रश्नों को सॉल्व करें और बच्चे को अधिगम की बात हो जाए, यानी आपको बच्चे को बाल केंद्रित, ठीक है, बच्चे को आपको रख करके सभी प्रश्नों को सॉल्व करना है। बच्चे के अनुसार आपको सोचना है, बच्चे को दंड भी नहीं देना है, अवसर देना है, सिखाना है, ठीक है। शिक्षक की भूमिका गौण होती है, अहम भूमिका आपके बच्चे की है, बच्चा किस तरीके से सीखता है। तो बस ये सारी चीज़ें आपको फॉलो करनी है। चलो अब बात ट्रिक की भी कर लेते हैं। आप भी ये कह रहे होंगे कि मैम ने ट्रिक नहीं बताई, तो ट्रिक देखो, जब आपसे बिल्कुल भी कुछ भी नहीं आना आता है, आपको ये चीज़ें तभी फॉलो करनी है, वरना मेरे अभी इसके पहले आपको जो भी चीज़ें बताई हैं सिर्फ और सिर्फ आपको वही चीज़ें फॉलो करनी है। देखो सीटेट में एक मेथड होता है और ये मैंने स्वयं फील किया है, ठीक है। तो आप चाहें जैसे आपके ऑप्शन होते हैं, चार ऑप्शन होते हैं, ए बी सी और डी, ठीक है। आपके ये चार ऑप्शन होते हैं ए बी सी डी, और प्रश्न आपके होते हैं डेढ़ सौ, डेढ़ सौ प्रश्न होते हैं। अगर आप इसको चार से डिवाइड करोगे, ठीक है, अगर आप इसे फोर से डिवाइड करोगे तो कितनी बार होगा, चार तिया बारह, बचे तीन और चार पे बीस। आप थर्टी फाइव मान के चलिए, थर्टी फाइव या फिर थर्टी सिक्स मान के चलिए, थर्टी सेवन तक, यानी इसका एक चौथाई भाग आप मान के चलिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप इसको डिवाइड करते हो तो आपके ये जो ऑप्शन होते हैं तो ये इसी तरीके से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप मान के चलिए कि थर्टी सेवन सेवन का टारगेट मान के चलिए कि थर्टी सेवन से थर्टी एट तक, ठीक है। तो जैसे ए वाले ऑप्शन आपके थर्टी एट आए हैं, ठीक है, तो बी वाले भी आपके थर्टी सेवन हो जाएंगे, सी वाले हो सकता है आपके थर्टी फाइव हो जाएं, ठीक है, डी वाले आपके हो सकता है थर्टी टू हो जाएं, या फिर कोई आपका फोर्टी का हो जाए, यानी आपका टारगेट मान के चलिए कि तीस का, ठीक है, यानी तीस प्रश्न आपके ए के अवश्य पूछे जाएंगे, तीस प्रश्न आपके बी के अवश्य पूछे जाते हैं, तीस प्रश्न आपके सी के अवश्य पूछे जाते हैं, तीस प्रश्न आपके डी के अवश्य पूछे जाते हैं, ठीक है। इतना तो आप मान के चलिए ही चलिएगा कि तीस तीस प्रश्न का अवश्य होता है। तो फिर लास्ट में आपको क्या करना है, लास्ट में आपको देखो ओ एम आर आपके सामने होती है, तो ओ एम आर में आप काउंट अवश्य कर सकते हो। ओ, ओ एम आर में जब आपके पास मात्र पाँच मिनट का और दो मिनट का टाइम रह जाता है और आप सिर्फ एक सौ बीस प्लस तक, ठीक है, एक सौ बीस और एक सौ तीस प्लस तक जा पाते हो, प्रश्नों को सॉल्व नहीं कर पाते हो, ये चीज़ आपको तभी अपनानी है, अन्यथा तो आपको सबसे बड़े के साथ जाना है, पॉजिटिव के साथ जाना है, नेगेटिव के साथ जाना है, ठीक है। और दो प्रश्न तो अपने आप कट ही जाते हैं, तो अपने वहाँ धैर्य के साथ प्रश्न को सॉल्व करना है।
तो अब जब एक सौ बीस, एक सौ बीस प्लस और मात्र पाँच मिनट का टाइम आपके पास रह गया है, ठीक है, तो फिर आपको अपने ओ एम आर में और ये ऑप्शन आप काउंट कर लीजिएगा कि अगर ए के तीस प्रश्न, एक ए वाले गोले आपने तीस भर दिए हैं, पूरे आपके तीस तक हो गए हैं, बी वाले भी तीस तक हो गए हैं, सी वाले भी आपके तीस तक हो गए हैं, डी वाले भी आपके तीस तक भर चुके हैं आपके, ठीक है, क्योंकि आपने वहाँ सही किए हैं। तो इसमें से एक गोला जो आपका अगर डी रह गया है तो बाकी के फिर आपके जितने भी गोले बचे हैं, चाहे तीस बचे हैं, चाहे चालीस बचे हैं, चाहे पचास बचे हैं, कितने भी बचे हैं, इन सबको आपको सिर्फ डी और डी को ही भर देना है। अगर आपके पास सी बचा है तो आपको सी सी ही भर देना है। अगर आपका बी के गोले कम है तो बी भर देना है, ए के गोले कम है तो ए भर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से फिर वहाँ आपको ये नहीं है कि आपके पास जो भी बच, ठीक है, बचे हैं आपके पास, क्या होता है कि बच्चे वहाँ देखो गोले तो सभी भरते हैं, एक ही गोले भरते हैं कि जब हमारे पास टाइम नहीं रहता है तो हमने क्या लिया, ए लिया और सभी ए वाले, मतलब जो भी हमारे पास ये गोला है तो ए वाला ही हम भर करके और आ जाते हैं, ठीक है। करते तो हम यही हैं, लेकिन इससे पहले आपको थोड़ा ये भी देखना है कि कहीं आप ये जो ए वाले गोले भर रहे हो तो कहीं ये ए वाले गोले आपने पहले से भी तीस गोले आपकी ओ एम आर में फिल तो नहीं हो गए हैं, बी वाले भर रहे हो तो कहीं तीस प्रश्न आपने बी वाले पहले से भर तो नहीं दिए हैं, ठीक है। तीस से ऊपर अगर आपके जाते हैं तो ये वाले गोले यानी आपका थर्टी सेवन तक ये जाते हैं गोले, तो इसलिए आप आशा करती हूँ समझ पा रहे होंगे। तो आपको ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है कि एक गोला आपने ए का भर दिया, ठीक है, फिर पीछे से एक बी का भर दिया, एक सी का भर दिया, एक डी का भर दिया, इस तरीके से नहीं भरना है। आपको एक ही गोला लेना है और जहाँ तक हो वहाँ तक आपने यानी डी का गोले आपके ओ एम आर में आपने कम भर पाए हैं तो आप किसके साथ जाना है, सी के कम है तो सी के, डी बी के तो बी के, ए के तो ए के, ठीक है। और ये ट्रिक भैया आपको सबसे लास्ट में अपनानी है, वरना आप कहीं पहले से ही अपना दो कि मैडम ने कह दिया था इस तरीके से सही होता है, तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। तो धैर्य के साथ अपने पूरा पेपर सॉल्व करें और अच्छी सी नींद लेकर के जाएं, वहाँ टाइम पर अवश्य पहुँचें अपने परीक्षा केंद्र पर। तो मिलते हैं ऐसी ही अगली वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।